कहा जाता है कि एक व्यक्ति जितना ज्यादा अकेला रहता है उसकी आध्यात्मिक ग्रोथ, उसकी आध्यात्मिक उन्नति, उसके अंदर इंसाइट, उसके अंदर क्रिएटिवनेस उतनी ही ज्यादा तेजी से ग्रो होती है। लेकिन आज हम समझेंगे कि अकेले रहने का एक्चुअल मतलब क्या है। क्या होता है मतलब अकेले रहने का? देखो, अकेले रहने का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि आपने भीड़ से बचने के लिए आप एक कमरे में बंद हो गए, आप किसी को फेस नहीं करना चाहते, आप जो है वो लोगों से डर कर भाग रहे हैं। अकेले रहने का मतलब ये नहीं है। अकेले रहने का एक्चुअल मीनिंग समझते हैं। अकेले रहने का मतलब है कि आप किसी चीज से इन्फ्लुएंस नहीं हो रहे हैं, कोई चीज आपको प्रभावित नहीं कर पा रही है, आप बिल्कुल हल्के हो, किसी चीज को, किसी भी चीज ने आपको भारी नहीं किया हुआ है। हंस हमेशा अकेला उड़ता है, हंसा उड़े अकेला। हंस को आध्यात्मिक दृष्टि से बहुत ही ज्यादा बुद्धिमान और उसको एक संत की उपाधि दी गई है। कहा जाता है कि हंस के बारे में कि हंस जो होता है वो अगर उसके सामने दूध रख दोगे तो वो दूध दूध पी लेगा, लेकिन दूध के अंदर जो पानी होगा उस पानी को छोड़ देगा। आध्यात्मिक दृष्टि से ये सारी चीजें कही जाती है। तो अकेले रहने का मतलब है कि आप इतने ऊपर उठ चुके हो कि जो भी बुराइयां हैं, जो भी स्ट्रेस है, एंजाइटी है, जो भी चिंताएं हैं, जो भी चीजें हैं, वो आपके पीछे छूट चुकी हैं। आप उनसे बहुत ऊपर उठ चुके हो। और ये कैसे हो सकता है? अकेले रहने का मतलब है कि आप, आप बाहर की बहुत सारी चीजों से इनकाउंटर कर रहे हैं, आप बाहर कई सारी चीजें देख रहे हैं, अपनी फैमिली, अपने दोस्त, रिलेशनशिप, आप बाहर की मटेरियल चीजें देख रहे हो, आपको जो भी दिख रहा है, बट आप उन चीजों से अपने आप को इन्वॉल्व नहीं कर रहे हो। आप अभी भी दृढ़ हो, आप अभी भी अपने में हो, खुद में हो। वो बाहर की चीजें आपके अंदर एक डिस्टर्बेंस क्रिएट नहीं कर रही है। आप बस एक, एक सीनरी की तरह चीजों को देख, देख रहे हैं और निकल जा रहे हैं, बस खाली। आप किसी चीज को पकड़ नहीं रहे हैं, आप अकेले हो। क्योंकि सेम चीज अंदर की कंडीशन को लेकर आता है कि अंदर हमारे अंदर बहुत जो भी चीजें होती हैं, अंदर हमारे अंदर सबसे ज्यादा परेशान हमें विचार करते हैं, हमारे अंदर विचार ही डर लेकर आते हैं, चिंता, भय, ये सारी चीजें जो भी हैं, आप इनसे भी इन्फ्लुएंस नहीं हो रहे हैं, आप इनसे भी प्रभावित नहीं हो रहे हैं, आपने इनको भी अपना दोस्त नहीं बनाया हुआ है, आप यहां भी अकेले हैं।
जब आप यहाँ भी अकेले रहेंगे तो फिर ये चीज़ें आपके साथ इन्वॉल्व ही नहीं है। अकेले रहने का मतलब ये है ना ही कोई बाहर की चीज़ आपके साथ इन्वॉल्व है, ना ही कोई अंदर की चीज़ आपके साथ इन्वॉल्व है। You are standing completely alone. और Alone का सही मतलब क्या है? Alone का सही मतलब है कि ऑल वन, जहां पर आपका और बाकी सारी चीजों से डिवीजन खत्म हो गया है, डिवीजन खत्म हो गया है सारी चीजों से। अब बात करते हैं कि प्रैक्टिकली हम इसको कैसे अप्लाई कर सकते हैं, कि ये बात थ्योरेटिकल हो गई, प्रैक्टिकली इसका, इसको हम कैसे अपने जीवन में उतारें, इस बारे में चर्चा करते हैं। देखो, सबसे पहली चीज हमें, क्योंकि अगर आप लोग संन्यासी हैं या फिर आप लोग, आ, आप लोग अपने सारे बंधनों को तोड़ चुके हैं और आप, आप बिल्कुल एक ऐसा जीवन जीना चाहते हैं, तो फिर, फिर उसके लिए तो आप पूरी तरह से चॉइसलेस हो जाओ, आप कंप्लीटली पूरी तरह से शांत हो जाओ। आपको फिर, फिर आपके जो एक्शंस हैं, आपके जो एक्शंस हैं, आपको ध्यान की कोई ऐसी जरूरत नहीं है कि आप रोज सुबह शाम ध्यान कर रहे हो। लेकिन मैं उनकी बात कर रहा हूँ जो लोग डेली लिविंग में हैं मेरी तरह, कई सारे लोग जो जिनको अपना काम भी करना है, जिनको अपने बंधनों पर भी काम करना है, जो चीजें एकदम से नहीं त्याग सकते। तो मैं बात कर रहा हूँ कि वो लोग प्रैक्टिकली इसको कैसे अप्लाई कर सकते हैं कि आप सुबह शाम आप ध्यान कर रहे हैं, मेडिटेशन कर रहे हैं, जिसमें कि आप पूरी तरह से एकदम कोई चॉइस नहीं रख रहे अपने अंदर, आप पूरी तरह से अपने आप को शून्य कर दे रहे हैं, आप अपने आप को खाली कर दे रहे हैं। आप सुबह मेडिटेशन करने के लिए बैठे हैं, ध्यान करने के लिए बैठे हैं, आपने आधा घंटा या एक घंटा अपने आप को पूरी तरह से ये दे दिया कि इस एक घंटे में या इस आधे घंटे में मैं बिल्कुल जीरो हूँ, कोई एक्टिविटी नहीं करूंगा मैं, चाहे वो मेरी मानसिक हो चाहे वो शारीरिक हो, कुछ भी हो, जस्ट मैं अपने आप को बिल्कुल खाली कर लूंगा सुबह रोज। और शाम को भी आप यही चीज कर रहे हो कि यहां भी आप बिल्कुल अपने आप को बिल्कुल जीरो कर दे रहे हैं, बिल्कुल खाली कर दे रहे हैं। अब बात आती है कि पूरे दिन की, पूरे दिन आपको काम भी करना है, आपका प्रोफेशन में काम करना है, आपको आप आपको अपने बंधनों पर काम करना है, बहुत सारी चीजों पर आपको काम करना है। उस दौरान क्या किया जाए, क्योंकि उस दौरान हमें कोई ना कोई चीज तो चुननी पड़ेगी, चूज करनी पड़ेगी, जिसको हम जिसको हम पकड़ सके, जिसके जिसके जरिए हम इस संसार में रह सके। वरना मैंने बताया फिर आप फिर आप एक पूरी तरह एक पूर्ण सन्यासी का जीवन बिता सकते हैं, जहां पर आप पूरी तरह से चॉइसलेस है, आप किसी चीज को नहीं चुन रहे हैं।
तो इस दौरान आप आप क्या करते हैं कि आपके पास इस मोमेंट जो भी काम है, आप उस काम को लेकर एक बार अवेयर रहते हैं, उस काम की सारी स्टोरी अपने अंदर आने देते हैं, उसको बिना डिस्टर्ब किए। और जब आप शांत हो जाते हैं तो फिर आप किसी एक चीज को चुन लेते हैं, एक चीज को पकड़ लेते हैं और उसको ध्यान बना लेते हैं आप, उसको मेडिटेशन बना लेते हैं आप। क्योंकि जब आपने किसी काम को, जैसे मान लीजिए मैंने एक बार इस वीडियो बनाने के लिए मैंने एक बार कहा कि मैं वीडियो बनाना, बना रहा हूं, मैंने इस चीज को चुन लिया, अब मैं इस चीज में पूरी तरह से चॉइसलेस हो गया, यानी इस चुनाव में भी ध्यान है। आप, आप किसी चीज को ऐसे ही नहीं चुन ले रहे हैं, बस आपने अपने आप को देखा, अपने आप को महसूस किया, जो सहज रूप से आपके पास आया आपने उसको चुन लिया, कहानी खत्म हो गई वहीं। तो यहां पर आप अकेले हो, यहां पर आप अकेले हो, यहां पर आप ये नहीं कह सकते कि आप, आपने किसी चीज को चुन लिया तो आप उसके साथ हो, नहीं, यहां पर भी आप अकेले हो, लेकिन यहां पर एक, एक, एक हेल्प हो गई, एक साथ हो गया थोड़ा सा। आपने यहां पर किसी चीज के साथ एकत्व स्थापित कर लिया, आप इस, इस काम में और आप में कोई अंतर नहीं रह गया, आप और काम एक बन गए हैं। आप समझ रहे हैं इस चीज को। तो इस तरह से आप प्रैक्टिकली इन चीजों को अप्लाई कर सकते हैं। और देखिए डिटेल में तो मैं अपने क्रैश कोर्स में इस बारे में बात करता हूं, और इस क्रैश कोर्स में जिसके बारे में मैं बात कर रहा हूं कि कुल इसमें 24 वीडियोस हैं, 24 टॉपिक्स हैं, 24 वीडियोस हैं। और इन 24 वीडियोस में भी मतलब जो भी मेरी 1500 वीडियोस हैं, अब सिंपल सी बात है, आप 1500 वीडियोस तो नहीं देखोगे। मैं चाहता हूं कि आपको एक बार में मेरी जो टीचिंग्स है, जो मैंने जाना है, सीखा, उसकी समरी मिल जाए। तो 24 वीडियोस में मैंने एक क्रैश कोर्स में पूरी समरी दे रखी है कि मेडिटेशन क्या है, ट्रुथ क्या है, प्रेजेंट मोमेंट relationship अवेयरनेस क्या है, नथिंगनेस क्या है, सत्य क्या है, ट्रुथ क्या है। और इसके अलावा मैं दूंगा आपको आपके डाउट क्लियर करने के लिए पर्सनल वन ऑन वन आपको एक जूम मीटिंग, या आप कॉल पर भी बात कर सकते हैं, वो आपका, आपका वो है डाउट क्लियर करने के लिए। तो जब आपके ये टॉपिक्स कंप्लीट हो जाएंगे तो मैं चाहता हूं कि आप लोग एक बार इस क्रैश कोर्स को जरूर ज्वाइन करें अपनी आध्यात्मिक उन्नति के लिए। और कमेंट सेक्शन में मैं अपना व्हाट्सअप नंबर दे रहा हूं और डिस्क्रिप्शन में भी दे रहा हूं, वहां से जाकर आप इस क्रैश कोर्स के बारे में जानकारी ले सकते हैं। Thank you very much.